हालनकि कॉंग्रेस पार्टी ने बजरंग दल पर पाबंदी लगाने के अपने वादे पर ज़ादा कुछ नहीं का, करना टक कॉंग्रेस के वश्च नेता डीके शुकुमान इस पर पूछे के सवाल का जवाब देने से इंकार कर दिया और हमार साथ हमारे सेविगी निहाल के द्वाई हैं इस पर अधिक बात्चीत करनी के लिए निहाल यह जो मुद्दा उठा है इसके बाद आपको क्या लग रहा है कि एक तरफ से धुरूवी करन का प्रयास किया जा रहा है दूसरी तरफ से भष्टाचार के मुद्द्यों को ले करके कॉंग्रेस पार्टी आकरा मखे तो आखिरकार यह मुद्दा जो है धुरूवी करन के जितने मुद्दे उठा जा यह कितना असर जन्ता के ओपर डालेंगे और ऐसे कौन से ख्षेतर है करनाटक के जहां पर कि इन मुद्दों का असर हो सकता है देखे यह जो धुरूवी करन की कोशिश हो रही है वो बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही तरफ से हो रही है दोनों के मैलिफेस्टों को अगर आप देखेंगे तो दोनों में कुछ इस तरह की बाते कही गई हैं जो सीधे तोर पर सामपरदाएक दुर्वी करन की तरफ जाती हूँ दिखती है जैसा कि आपने जिक्र भी किया कॉंग्रेस ने अपने मैलिफेस्टों में ये कहा कि जितने भी कुछ गैर जरूरी फैसले लिए गए हैं जिसको वो पलटेंगे ये गैर जरूरी फैसले कौन है ये फैसले बात कही जा रही है एन्टी कनवर्जिए धर्मानतरन रोक थाम खानून उसको बदलने की बात कही अगया रही हैं साथ साथ बीजैपी का हर्ट बेका यहां पर अज़सी मंदिर को भवेता दी जाएगी उनका जो जनमस्थान है होस्पेट में साथी साथ राम मंदिर है यहां पे उसको भवेता दी जाएगी और जो मुझ रिजर्वेशन चार परसेंट खत्म किया गया है और वो वक्त लिगा और लिंगायतों के बीच बाटा गया है उसको वो अपनी एक उपलप्थी के तौर पेश करे वोशनापत्र में ये कहा है कि अगर कॉंग्रिस के सरकार आती है तो चार फीजदी डिजर्वेशन को वापस करेगी मुसल्मानों को दुबारे देगी और साथी सार्वेशन पचास फीजदी नहीं होगा बलकि 75 फीजदी तक इसको ले जाया जाए जब गगा जब मैंने इस चीजों के बीच में आप देखे कि धुर्वी करंग की कोशिश साफ तरपर दोनों ही पार्टिया कर रही है यहां पर इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है लेकिन जो गुद्धा है जो आम लोगों से जुड़ा हुआ है जिससे गाउं के लोग बहुत परिशान है हम जब गए थ और धुबी करंगा प्रयास यह जो प्रयास किये जा रहे है निहाल ऐसे कौन से इलाके है जहां पर किस तरी के आजिती चलती है और जिसमें कि यह का जा सकता है कि बीजेपी को इसमें काम्या वी मिल सकती है देखे जो तटिय करनाटक है कोस्टल करनाटक है वहां 19 सीटे और तीन जिलों में और यहां जो 19 सीटे हैं इसका सीधा असर पड़ा गया इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है और हमने देखा है कि जब चर्च पे हमले हुए उस वक्त जो परिणाम आए उसके तो फॉरन बाद व परिखे जो तटिय करनाटक है वहां इसका सीधा असर पर एगा इसका असर आपको बैंगलूरु शहर के कुछ विधान सभाश्वाश्चत्रों पर आपको सकते हैं कि 12-15 विधान सभाश्चत्रों पर 28 में से मैं विरहत बैंगलूरु की बात कर रहा हूं की बात नहीं कर रह जहां बीजेपी का काफी दबदबा है तो कुल मिला करके आप कह सकते हैं 30-40 सीटे ऐसी है जहां पर इस तरह की ब्यानवाजी इस तरह की धुर्वी करन की जो कोशिश है वह बीजेपी को फायदा पहुंचा सकते हैं बहुत बहुत शुक्री आपकर नहाल इस तमाम जानकार और आज जो कॉंग्रेस पार्टी का खोशना पत्र आया है इसमें सामाजिक नियाएक एजेंडियों को भी कॉंग्रेस पार्टी ने आगे बढ़ाया है और करनाटक में कई वादे की हैं इसमें आरक्षन को 50% से बढ़ा कर 75% करना और सामाजिक आर्थिक जनगरना के जारी करना भी शामिल है इसके अलावा ग्री जोती योजना के तहट 200 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी ये भी कॉंग्रेस पार्टी की ओर से गारंटी दी गई है बीपिल परिवार को हर सदस्य को 10 किलो चावल हर मेहने दिया जाएगा ये दूसरी गारंटी है इसके चौथी गारंटी कॉंगरेस पार्टी की ओर से और 5 पालगे बीरोजगार ग्रेजुूट को तीन हजार रुपे मेहने दो साल तक देने के लिए और बीरोजगार ढुपनेको dauकलो गया है नार्यल किसानों के लिए अधान्य के लिए एमस्पी की जाएगी दूद पर सबसीडी पांच रुपे से बढ़ा कर साथ रुपे करने का कॉंग्रेस ने वादा किया है बीपील परिवारों को आधा लीटर नंदेनी दूद मुफ्त दिया जाएगा यही वादा बीजे किया जाएगा जो पुलिस कर्मी नाइट ड्यूटी करते हैं उनको पांच हजार रुपे महिने का भत्ता भी देने का वादा किया गया है बीजेपी की ओर से तो यह सारे वादे हैं जो आज कॉंग्रेस ने अपनी ओर से किया है लेकिन बजग दल पर बैन लगाने का जो कॉ किया महादा है